नमस्कार मेरे किसान साथियों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर। Kisan bhaiyon ganna buvai का समय बिल्कुल नज़दीक आ चुका है। गन्ना बुआई के समय हम kitnashak और फंजीसाइड का इस्तेमाल करते ही हैं, करना भी चाहिए, क्योंकि जब हम एक महीने के लिए गन्ने tukdon को ज़मीन में दबा देते हैं तो उसमें कीट लगने का ज़्यादा खतरा रहता है। इसीलिए हमें गन्ना buvai karte samay एक अच्छे kitnashak और एक, एक फंजीसाइड का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। किसान साथियों, आज की video बनाने का मकसद सिर्फ इतना है कि मेरे किसान भाई सही दवाई का चयन कर सके, जिससे उनके पैसे भी बचे और उनको रिजल्ट भी मिले। क्योंकि मैंने खुद देखा है कि जब हम दुकान पे जाते हैं तो चाहे बुआई का समय हो, चाहे हमें गन्ने में ऊपर स्प्रे लगानी हो, दुकानदार कई कई दवाइयां एक ही बीमारी की किसानों को देते हैं, जिनसे उसकी कॉस्टिंग बढ़ती है और किसान भाइयों को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। किसान साथियों, मैं आपको इस video के माध्यम से भी ये कहना चाहता हूं कि आप बाजार से अच्छी दवाई लेकर आइए, लेकिन हमेशा एक दवाई का इस्तेमाल करिए। वो चाहे स्प्रे कर रहे हो आप, वो चाहे आप ज़मीन में दवाई लगा रहे हो, लेकिन एक दवाई का ही हमें एक समय पे इस्तेमाल करना चाहिए। चार चार दवाई नहीं डालनी, इससे हमारी केवल कॉस्टिंग बढ़ती है, कोई फायदा नहीं पहुंचता। और ये एक मिथ, एक भ्रम अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल दो कि अगर हम चार दवाइयां डाल लेंगे या दो दवाइयां ही क्यों ना डालें, हमें उसका लंबे समय तक रिजल्ट मिला। नहीं किसान साथियों, दवाई का रिजल्ट पिचानवे परसेंट दवाइयों के रिजल्ट केवल बीस दिन के हैं। बीस में भी पंद्रह के ही हैं, पांच दिन में अपनी तरफ से बढ़ा रहा हूं। केवल पंद्रह से बीस दिन ही दवाई का रिजल्ट रहता है। आप समय समय पे दवाई का इस्तेमाल करें, केवल एक दवाई का इस्तेमाल करें। किसान साथियों, बाजार में ऐसी भी बहुत सारी दवाइयां हैं जिनमें खुद से ही दो दो दवाइयां आती हैं, आप उन दवाइयों का भी चयन कर सकते हैं, लेकिन आपको बाजार से केवल एक ही लेके आनी है। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी दवाइयां बताऊंगा जो आप अगर इकलौती गन्ना buvai Mein इस्तेमाल करेंगे तो निश्चित रूप से आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। उस दवाई के साथ आप केवल एक फंजीसाइड का इस्तेमाल करें। और जैसा कि मैं कई सारी video में बताता हूं, जब आप फंजीसाइड का इस्तेमाल करें तो आपको कॉपर ऑक्सीक्लोराइड सी ओ सी किसी भी अन्य फंजीसाइड के साथ या किसी अन्य kitnashak के साथ नहीं मिलानी, केवल ये ध्यान करना है। तो एक kitnashak और एक फंजीसाइड ही हमें स्प्रे में भी हमेशा इस्तेमाल करना और गन्ना buvai करते वक्त भी किसान साथियों एक ही दवाई का इस्तेमाल करें। अब मैं आपको कुछ दवाइयां बताऊंगा, कुछ महंगी दवाइयां भी, कुछ सस्ती दवाइयां भी। किसान साथियों, नब्बे परसेंट मेरे किसान भाई fipronil यानी regent का इस्तेमाल करते हैं गन्ना buvai Mein। अब regent के पीछे की थोड़ी सी कहानी बताऊंगा आपको, आप जैसा उचित समझे वैसा इस्तेमाल करें। एक ही दवाई लगानी है। अब मैं आपको बताऊं किसान भाइयों, अगर आप खाली regent buvai Mein इस्तेमाल करते हैं तो भी आपके गन्ने में कोई भी नीचे गन्ने tukdon में 25 दिन तक, 20 दिन तक कोई भी कीट नहीं लगेगा बिल्कुल भी। आपको इसके साथ भी कोई अन्य दवाई मिलाने की जरूरत नहीं है। अब मैं आपको इसके 2-3 ग्रेड बता देता हूं, अगर आप चाहें तो इसको हल्का या पावरफुल कैसा भी खरीद सकते हैं। किसान साथियों, नॉर्मल रिजेंट अगर हम दानेदार बाजार से खरीद के लाते हैं तो fipronil जीरो दशमलव तीन परसेंट जी आर यानी ग्रेनुअल फॉर्म में हमें मिलता है दानेदार में, आसानी से मिल जाता है कहीं पे भी। आप अगर रिजेंट अल्ट्रा लेके आते हैं तो fipronil इसके अंदर यानी जो साल्ट है जीरो दशमलव छह प्रतिशत थोड़ा बढ़ा के मिलता है। आप रिजेंट अल्ट्रा का इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट है इसके, बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट है। इसके साथ कोई भी एक फंजीसाइड कार्बनडाजिम प्लस मैनकोजेब, सबसे सस्ता सबसे अच्छा कीटनाशक फंजीसाइड वो लगा दीजिए किसान भाइयों। उसके बाद अगर आप चाहें तो और पावर बढ़ानी है अगर आपको रिजेंट की, तो रिजेंट लिक्विड आता है एक fipronil पाँच परसेंट उसमें वैल्यू आती है, आप वो ला सकते हैं। अपने रेत में मिला के खाद के साथ आप मिला करके गन्ने टुकड़ों के ऊपर डाल दीजिए किसान भाइयों, कोई कीट नहीं लगेगा, किसी भी प्रकार का कीट नहीं लगेगा आपके गन्ने टुकड़ों में। उसके बाद अगर आप और भी वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं इसकी fipronil की, तो आप बायर कंपनी का रिजेंट गोल्ड लेके आइए जो अट्ठारह दशमलव आठ सात परसेंट घुलनशील मात्रा में ये आता है, बायर कंपनी का रिजेंट गोल्ड। इन चारों दवाइयों के अंदर रिजेंट ही है, fipronil ही है और ये आ, आ, इसकी वैल्यू बढ़ती जा रही है, तो आप इनमें से कोई भी ले सकते हैं। अगर आप रिजेंट अल्ट्रा जिसके अंदर केवल जीरो दशमलव छह परसेंट fipronil है वो भी इस्तेमाल करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन मैंने बताया अगर आप वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं fipronil की तो आप ये ले सकते हैं। अब इसके बाद मैं आपको एक दवाई और बताता हूँ, मैंने कई सारी वीडियो में उस दवाई के बारे में बताया है, इफ्को कंपनी की सीरासागी। इसके अंदर fipronil चालीस परसेंट है और एक दवाई और है इमीडा, वो भी चालीस परसेंट है। बहुत अच्छी दवाई है, अगर आप चाहें तो इसका भी इस्तेमाल करें। बहुत सस्ती है, आठ सौ रुपये में आपको ये सौ ग्राम लगभग मिल जाएगी। सौ ग्राम भी अगर आप डालेंगे पाँच बीघे में तो भी बहुत सही है। वैसे कंपनी दो सौ ग्राम कहती है, आप सौ ग्राम भी डाल लेंगे तो भी बहुत अच्छी वैल्यू दवाई की मिल जाती है। अपना खर्चा भी हमें बचाना है किसान भाइयों, और कीट भी नहीं लगे, ऐसा हमें काम करके चलना। इसके साथ आप कोई भी फंजीसाइड लेके आ, अपने बुआई में इस्तेमाल कर सकते हैं। साथियों, बुआई में इस्तेमाल होने वाली एक और बहुत अच्छी दवाई जिसका बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट है, थायोमेथोक्सम। सब आप इस दवाई से ज़रूर परिचित होंगे। बुआई में ज़्यादातर ये दवाई इस्तेमाल होती है, बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। इसकी भी मैं दो तीन आपको दवाइयों के नाम बता देता हूँ। थायोमेथोक्सम सिजेंटा कंपनी का आता है इकतारा के नाम से, आप वो ला सकते हैं। पच्चीस परसेंट में ग्रेनुअल फॉर्म में आएगा। आप उसका घोल बना लो एक लीटर पानी में, रेत में मिला के दवाई आ, उसको आप खाद में मिला के अपने गन्ने टुकड़ों पर डाल दो। सलेयर के नाम से बहुत ज़्यादा आता है बाजार में सलेयर, आप इसको भी ला सकते हैं, अच्छी दवाई है, नामी ग्रामी कंपनी है, आप इसको भी ला सकते हैं। थायोमेथोक्सम थर्टी एफ एस यानी थर्टी परसेंट में ये लिक्विड आती है। आ, रेनो के नाम से आती है, R E N O Reno, आप इसको भी ला सकते हैं। इसके अंदर भी थायोमेथोक्सम लिक्विड थर्टी परसेंट है। धानुका कंपनी का अरीवा, अरेवा भी कह देते हैं, अरेवा के नाम से आता है, इसमें थायोमेथोक्सम पच्चीस परसेंट है, ये भी ला सकते हैं। अकेली आप थायोमेथोक्सम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई भी कीट नहीं लगेगा, दो दो चार चार दवाई डालने की आवश्यकता नहीं है। इसके साथ भी आप कार्बेंडाजिम मैनकोजेब या टेबुकोनाजोल या और भी कोई की फंजीसाइड मिला के आप अपने गन्ने टुकड़ों पर डाल दीजिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ज़्यादा दवाइयाँ बिल्कुल नहीं, नहीं डालनी किसान भाइयों, चार दवाई डाल लो या दो डाल लो, रिजल्ट उतने ही दिन का है, उतने ही दिन तक आपका प्रोटेक्शन आपको मिलेगी। ज़्यादा दवाई डालने का कोई भी औचित्य नहीं बनता। अब मैं आपको एक और अगली दवाई बताता हूँ किसान साथियों, इमिडाक्लोप्रिड। ये एक ऐसी दवाई है जिससे सभी किसान भाई परिचित हैं। किसान भाइयों, लगभग निन्यानवे परसेंट सभी फसलों की बीमारियों में ये काम करती है, वो चाहे थ्रिप्स हो, वो चाहे मिलीबग हो, वो चाहे टॉप बोरर हो, वो चाहे किसी भी प्रकार की बीमारी क्यों ना हो, इमिडाक्लोप्रिड सब में काम करती है। आप इसको भी बाजार से बहुत आसानी से लेके आ सकते हैं और अकेली इस दवाई को भी आप बुआई में डाल सकते हैं, इसके साथ कोई और दवाई लगाने की भी आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। धानुका कंपनी की मीडिया के नाम से आती है, मीडिया सत्रह दशमलव आठ परसेंट इमिडा है इसके अंदर। बायर कंपनी का एडमायर आता है किसान भाइयों, इसके अंदर सत्तर परसेंट है, ये ये भी ला सकते हैं। या बायर कंपनी का कॉन्फिडोर ला सकते हैं आप, इसके अंदर भी सत्रह दशमलव आठ परसेंट इमिडा है। और सीरा सागी मैंने आपको बताई थी, उसमें इमिडा चालीस परसेंट और fipronil दो दवाई आती है, वो भी डाल सकते हैं। या इफ्को कंपनी की आ, ईसोगाशी, ईसोगाशी के नाम से आती है इमिडा सत्रह दशमलव आठ परसेंट, वो भी ला सकते हैं। इकलौती इमीडा भी आप डाल सकते हैं, इसके साथ भी एक फंजीसाइड मिलाइए और अपने गन्ने टुकड़ों पे खाद में मिला के डाल दीजिए। किसान साथियों, इन दवाइयों के अलावा अगर आप जानी मानी कुछ हल्की दवाइयां जिनको हम हल्का मानते हैं, वो हल्की नहीं है, बहुत अच्छे रिजल्ट है उनके भी, जैसे हमला क्लोरोपायरीफोस पचास परसेंट और साइपरमेथ्रिन पांच परसेंट जिसमें आता है, सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड है ये किसान भाइयों, सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड, आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लीथल सुपर, उसके अंदर भी यही दोनों साल्ट है, वो भी आप डाल सकते हैं गन्ने टुकड़ों पे, वो भी इन दवाइयों के बराबर ही आपको रिजल्ट देगी। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप महंगी दवाई खरीदोगे तो ही आपको रिजल्ट मिलेंगे। आप एक लीटर दवाई एक एकड़ खेत में डाल दीजिए जमीन में किसान भाइयों, खाद में मिला के सेम रिजल्ट मिलेंगे आपको जो आप अन्य दवाइयां डालोगे। लेकिन दुकान वालों ने कुछ ऐसा दिमाग घुमा देते हैं वो वहां जाने के बाद कि नहीं ये दीमक की अलग डालो, ये सुंडे की अलग डालो, जबकि किसान भाइयों ये दवाइयां सभी बीमारियों पे काम करती है। तो जब तक आपका गन्ना नहीं जमेगा, ये सारी की सारी दवाइयाँ आपके गन्ने टुकड़ों को प्रोटेक्शन देगी, निश्चित रूप से देगी। कोई भी दवाई आप ला के डाल सकते हैं। तो मेरा समझाने का मतलब केवल यही था कि अपनी कॉस्टिंग कम करनी है, ज़मीन में दवाइयाँ कम डालनी है, जिससे हमारी ज़मीन भी बची रहे और हमें रिजल्ट भी मिले और हमारा पैसा भी बचे। अगर वीडियो पसंद आई है किसान साथियों तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।